नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम निधि है। दोस्तों, हाल ही में UN का एक इंडेक्स जारी हुआ, एक report जारी हुई जिसमें कुछ चौंकाने वाले आंकड़े सामने आए हैं with respect to food wastage across the globe. यहाँ पर अगर हम भारत के परिप्रेक्ष्य में बात करें, भारत की बात करें तो हर साल पर कैपिटा food waste जो है वो 55 किलो पर ईयर है, जो कि पिछले बार से बढ़ गया है। पहले it was 50 kgs per year, अब बढ़कर ये 55 केजीज पर ईयर हो गया है according to the UN report. यहाँ पर ये चौंकाने वाली बात या हैरानी वाली बात या फिर थोड़ा परेशान करने वाली बात इसलिए है क्योंकि लगभग 783 मिलियन लोग दुनिया भर में भूखे रह जाते हैं। वहीं one by five of our food goes to waste. आज के सेशन में हम इस पूरी report को ध्यान से समझेंगे, इसमें क्या-क्या फैक्ट्स दिए हैं उनके बारे में बात करेंगे, क्यों ये इंपॉर्टेंट है इसके बारे में भी बात करने वाले हैं। सो यूनाइटेड नेशंस की फूड वेस्ट इंडेक्स report के अकॉर्डिंग जो भारतीय हाउस होल्ड है वहाँ पर जो वेस्ट होता है फूड हर साल it accounts to 78.2 million tons. मतलब ये बहुत बड़ा आंकड़ा है हमारे देश के लिए, जहाँ पर हम दुनिया के सबसे बड़े ऐसी जनसंख्या वाला देश है जहाँ लोग भूखे रह जाते हैं। मतलब एक तरफ हमारी एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन जो है उसको खाना नसीब नहीं होता, वहीं दूसरी तरफ लगभग 78 मिलियन टन्स खाना जो है हर साल हमारा वेस्ट हो रहा है। ये इस report में बताया गया। सो, यहाँ पर जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं यूएनईपी की, इंगर एंडरसन, उन्होंने कहा food is food waste is a global tragedy, millions will go hungry today as food is wasted across the world. तो काफ़ी बड़ा चिंता का विषय है ये, आ, ऐसे जगह पर जहां पर not only India, it is a global problem. ये केवल भारत की समस्या नहीं, इसमें बहुत सारे कारण हो सकते हैं। कारण क्या है उसके बारे में आगे हम बात करेंगे, प्लस हम कुछ आंकड़ों के बारे में भी बात करेंगे। बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड, ये मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन है दोस्तों। ये मेरा Telegram Channel है जहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी सभी क्लास की अपडेट शेड्यूल्स और पीडीएफ्स के लिए। Unacademy लेकर आया है आपके लिए prelims mock test online and offline. ये all India prelims mock test होने वाला है जो कि 31 मार्च को कंडक्ट किया जाएगा। पेपर वन, पेपर टू आप यहाँ देख सकते हैं। इस क्यूआर कोड को स्कैन कीजिए रजिस्टर करने के लिए। आप इसको ऑनलाइन भी अटेम्प्ट कर सकते हैं, ऑफलाइन हमारे राजेंद्र नगर और Mukherjee Nagar और Prayagraj यूपी वाले सेंटर्स में जाकर भी आप इसको you know attempt कर सकते हैं। इसको हमने नाम दिया है अभियान 2024। अभी एनरोल कर लीजिए, 31 तारीख को है, लिमिटेड सीट्स हैं। अगर आप यूपीएससी प्रीलिम्स दे रहे हैं इस बार तो ये अटेम्प्ट करना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। अगर आप इस साल तैयारी नहीं कर रहे हैं, मतलब अगले साल अटेम्प्ट करने वाले हैं, इस साल नहीं अटेम्प्ट कर रहे हैं, तो 29 मार्च यानी आज से हमारे कुछ बैचेस शुरू हो गए हैं।
जो हमारे ऑफलाइन सेंटर्स पर आपको मिल जाएंगे। दिल्ली में जैसा कि मैंने बताया करोल बाग और Mukherjee Nagar सेंटर्स हैं हमारे, वहीं यूपी में Prayagraj सेंटर है। यहाँ आप जा सकते हैं, विजिट कर सकते हैं और एनरोल कर सकते हैं इन कोर्सेज के लिए। किसी भी जानकारी के लिए नंबर्स पर कॉल कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में भी सारी डिटेल्स गिवन है दोस्तों। करंट अफेयर कैप्सूल कोर्स भी हम लेकर आए हैं 2024 की तैयारी के लिए ही, प्रीलिम्स के लिए स्पेसिफिकली, जहां पर पूरे साल भर का करंट अफेयर जो कि रेलेवेंट होगा आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से उसको कराया जाएगा by top educators Anirudh sir and Chandramouli sir. ये ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही मॉड्यूल में आपको मिल रहा है। कोई भी जानकारी के लिए इस क्यूआर कोड को स्कैन कीजिए, इंक्वायरी ड्रॉप कीजिए, हमारी टीम आपसे कनेक्ट करेगी और आपकी क्वेरी को रिजॉल्व कर देगी, या फिर आप इस एड्रेस पर भी जाकर विजिट कर सकते हैं। चलिए, अगर हम ओवरऑल हाउस होल्ड की बात करें जहाँ पे फूड वेस्ट हो रहा है अक्रॉस द ग्लोब, तो यहाँ काफ़ी चौंकाने वाले आपको ये you know figures दिख रहे हैं, जहाँ पे मालदीव्स टॉप कर रहा है। मालदीव्स में 207 kilo per capita per year food waste होता है। अगर हम ग्लोबल food wastage की बात करें 2022 में, तो इट इज 1.05 बिलियन टन्स, इतना खाना वेस्ट हुआ है। इसमें खाना वेस्ट के अगर हम इनको इसको बाइफर्केट करें तो 60% खाना हाउस होल्ड वेस्ट है जो घरों से वेस्ट होता है, सिर्फ 28% खाना आपका फूड सर्विसेज और 12% फूड जो रिटेल होता है वहां पर ये खाना वेस्ट यू नो रखा हुआ है, फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं रखी हुई हैं, खराब हो जाते हैं, पेरिश हो जाती हैं, तो रिटेल में या फिर आउटडेट हो गया, इस तरह की चीज़ों में। इसके अलावा अगर हम एशिया की बात करें तो पाकिस्तान में 130 kilo per capita food waste है पर ईयर। मतलब जहां इतनी समस्या है वहां पे खाना कितना वेस्ट हो रहा है। यहीं भारत की अगर हम बात करें तो 55 kilo per capita per year food waste हो रहा है। सो ये सब आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। चलिए, तो जैसा कि हमने अभी उस चार्ट में देखा, साउथ एशिया में भूटान ऐसा देश है जहां पर lowest per capita food wastage है, which is 19 kg per capita per year. वहीं पाकिस्तान हाईएस्ट है विद 130 kgs per capita per year. अगर food wastage की भारत के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो according to the global hunger index report 2023, out of the world 783 million population जो भूखी रह जाती है उसमें से उसमें 233.9 मिलियन जो पॉपुलेशन है वो भारत में है। तो ये काफ़ी चिंता का विषय है भारत के लिए भी। अगर हम रैंक की बात करें तो काफ़ी सीरियस है और जो हंगर का जो लेवल है वो सीवियरिटी लेवल काफ़ी सीरियस है भारत के परिप्रेक्ष्य में। अगर हम यहाँ भारत के रैंक की बात करें तो 125 देशों में भारत 111वें नंबर पर है, जिससे ये इंडिकेट होता है कि जो हंगर सिवियरिटी लेवल है भारत में वो काफ़ी सीरियस है। तो ये एक चिंता का विषय भी है। अभी जो स्टडी है जिस तरह से कंडक्ट की गई तो अलग अलग जगहों पर इसका कंडक्ट किया गया स्टडी को।
of food wastage, जैसे कि आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरला, उत्तराखंड, झारखंड, और ये अलग अलग पीरियड ऑफ टाइम में की गई बाय डिफरेंट रिसर्चर्स। वहीं केरला और कर्नाटका की जो स्टडीज थी they were conducted by the UN Habitats. अगर हम ओवरऑल आंकड़े देखें, मतलब इसको नटशेल में समझें तो भाई सिंपल है, 78.2 मिलियन टन्स खाना वेस्ट होता है भारत में हर साल। 233.9 million out of the world 783 million population Bharat में रहती है according to the global hunger index 2023, जिनको खाना नहीं मिलता। इसके अलावा 111वीं रैंक है हमारे 125 कंट्रीज में, जिससे हमारा हंगर सीवियरिटी लेवल सीरियस दिखाता है, काफ़ी सीवियर है। और ग्लोबल food wastage की बात करें तो 1.05 billion tons global food wastage हो रहा है हर साल। ना केवल ये चौंकाने वाले आंकड़े हैं, देखो जब food wastage हो रहा है तो उसके कुछ साइड इफेक्ट्स भी हैं, जैसे कि ग्रीन हाउस एमिशन। जब फूड प्रोसेस होता है, जब खाना बनता है तो उसमें बहुत सारे रिसोर्सेज भी हमारे यूज होते हैं, और जब वो खाना वेस्ट हो रहा है तो वो रिसोर्सेज भी वेस्ट हो रहे हैं। इसके साथ साथ जो कंट्रीज हैं जहाँ पर टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा होता है, जैसे भारत भी उनमें से एक देश है, यहाँ पर जो food wastage है वो ज़्यादा होती है as they lack cold chain facilities. खाना गर्मी में जल्दी खराब होता है, तो यहाँ पर ये भी एक कारण हो जाता है। फूड लॉस और waste cause 8 to 10% of annual global greenhouse emissions, मतलब ये भी इसका साइड इफेक्ट ही है। तो ना केवल ये उस जनसंख्या के लिए गलत है जो जिनको खाना नहीं मिलता, जो भूखे सो रहे हैं, बल्कि ये हमारे पर्यावरण के लिए भी नुकसानदायक है, जिस तरह से food wastage across the globe हो रहा है। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों जो report में डेटा है about the India's food wastage, उसको मीडियम कॉन्फिडेंस में रखा गया, विच का मतलब ये है कि डेटा लिमिटेड ज्योग्राफिकल कवरेज से आया है, इनएडिक्वेट सैंपल साइज है और बहुत मुश्किल है टू ट्रैक। यहाँ मैं आपको बता दूं कि केवल ऐसे चार जी ट्वेंटी कंट्रीज हैं including Australia, Japan, UK and US along with European Union, जिन्होंने स्टैब्लिश किया है फूड वेस्ट एस्टिमेट्स को। मतलब वो ट्रैक करते हैं कितना फूड वेस्ट हो रहा है। Only these countries are doing this, जिससे कि it allows them for monitoring progress towards 2030 target, जहां पे food wastage को देखा जाए कि रिड्यूस कैसे किया जाए। ठीक है, अगर हम food wastage की बात करें बाय लेवल, तो out of the total food wastage in 2022, 60% household घरों से खाना वेस्ट हुआ है, जो घर में खाना बनता है। 28% फूड सर्विसेज में खाना वेस्ट हुआ है, 12% आपका रिटेल में, जिसके बारे में अभी हमने डिस्कस भी किया था। तो यहाँ हम ये समझ सकते हैं कि जो मेजर कारण है इस food wastage का, At you know household level हो या रिटेल में हो या फूड सर्विसेज में हो, it is like poor storage facilities जिससे कि स्पॉइलेज होती है, या फिर एक्स्ट्रा खाना खरीद लेना जितने की आपको ज़रूरत भी नहीं होती। बहुत बार हम एक्स्ट्रा चीज़ें ले आते हैं जिनकी हमें आवश्यकता भी नहीं होती, तो वेस्ट होता है। हमारे देश की क्लाइमेट, जो हॉटर कंट्रीज़ हैं, जो गर्म देश हैं, वहाँ पे क्लाइमेट एक फैक्टर हो जाता है। गर्मियों में खाना जल्दी ख़राब होता है अगर प्रॉपर स्टोरेज फैसिलिटीज़ ना हो, कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटीज़ ना हो, लोगों के पास फ्रिज नहीं है, बिजली की समस्या है, तो ये सारे फैक्टर्स कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं in the wastage of food. ठीक है, तो यहाँ पे फूड प्रिजर्वेशन पर ध्यान देने की आवश्यकता है। अगर एक एवरेज निकाल के देखें तो हर व्यक्ति दुनिया में अराउंड 79 किलोग्राम्स खाना एनुअली वेस्ट कर रहा है, which is equivalent to 1.3 meals every day for everyone in the world who is impacted by hunger, जो भूखा सो रहा है, ये report में बताया गया। Bigger divide comes in the variation between the urban and the rural population, मतलब एक बड़ा डिवाइड यहाँ पे ग्रामीण और जो शहरी परिप्रेक्ष्य है उन पॉपुलेशन से निकल कर आ रहा है। फूड फॉर होप की अगर हम बात करें तो report में सजेस्ट किया गया है कि कुछ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स होनी चाहिए जिससे कि फूड वेस्ट को रिड्यूस किया जा सके। साथ में जो क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट हैं उसको कैसे हम मिटिगेट कर सकते हैं, किस तरह से, जिस तरह से ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ रहा है उसको कैसे मिटिगेट किया जाए, जो एफर्ट्स लगाए भी जा रहे हैं। वाटर स्ट्रेस को एम्ब्रेस किया जाए by a steadily growing number of governments at all levels, जैसे कि जापान और यूके में जहाँ पे जो रिडक्शंस है वो 18% और 31% की देखी गई हैं in the food wastage from the past reports, जिससे कि पता लगता है कि भाई बदलाव आ सकता है अगर फूड को सही तरीके से राशन किया जाए तो। मतलब there is a possibility of improvement, there is a possibility of change. इसके साथ साथ report में रिकमेंड किया गया है on focusing on the efforts on strengthening food waste reduction and composting in cities. इस पर भी काम करने की आवश्यकता है ताकि हम इस food wastage को रिड्यूस कर सकें या कंपोस्टिंग की तरफ जा सकें ताकि वो यूटिलाइज हो सके further for the fertilization if not for anything else. चलिए, so this was about this report जिसमें काफ़ी चौंकाने वाले आंकड़े हमारे सामने आए। अगर आप यूपीएससी प्रीलिम्स 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए एक पॉडकास्ट सीरीज है जिसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों सीरीज को देखिए, I am sure आपके सभी डाउट्स, कंफ्यूजन्स और क्वेरीज जो है with respect to your you know preparation वो यहाँ पर सॉल्व हो जाएंगे। That will be all from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon so that you get notifications about our latest updates. Thank you so much. God bless. Take care. Bye-bye.